स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सेकंड, बच्चों हमने चैप्टर टू एक्सरसाइज 2.4 तक मैंने आपको करवाया। नेक्स्ट एक्सरसाइज आपकी है 2.5, 2.5, 2.6। ये चैप्टर टू है आपका, 2.6 तक है। ये एक्सरसाइज बच्चों आपकी है वर्ड प्रॉब्लम। वर्ड प्रॉब्लम अभी आपको ये वीडियोस के अकॉर्डिंग समझ नहीं आएगी, जब आप क्लास में आओगे ये मैं आपको फेस टू फेस समझाऊंगी अच्छे से। तो इसे अभी हम अभी के लिए यहाँ पे स्किप करते हैं, बाद में करवाएंगे। अब हम आप आज करेंगे ये आपकी मैथ्स की बुक में जो मैंने आपको चैप्टर वन करवाया है, एक्सरसाइज कराई है वन पॉइंट वन से वन पॉइंट एट तक, उनकी रिवीजन एक्सरसाइज सेट वन है। आज हम इसे करेंगे। ये आपकी बुक के पीछे है set one. Your first sum is set one का, form four two digit numbers using the given digits and then arrange them in descending order. Descending order इसमें क्या कहा है कि टू डिजिट, ये आपको, आपको मैंने बताया था जब सिंगल ये जो दिए हैं ये डिजिट हैं, जब हम इनको एक साथ राइट करते हैं तो एक नंबर बन जाते हैं ये। तो ये टू डिजिट दिए हैं, इनको लेके हमें टू नंबर्स बनाने हैं अलग-अलग, फिर उन नंबर्स को हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में चेंज करना है। फोर टू इसको लेके हम टू डिजिट बनाएंगे, फोर टू, ये बन गया हमारा फोर्टी टू। कॉमर्स हमने हटा दिया, ये कॉमर्स था तो बीच में ये डिजिट थे, अब हम इन दोनों को एक साथ लिखा तो ये नंबर बन गया टू फोर्टी टू। इसे हम दूसरा डिजिट नंबर बनाएंगे तो टू को पहले लेंगे, टू फोर ट्वेंटी फोर। अब हमें इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मैंने आपको समझाए थे, descending order means greater to smaller, मतलब बड़े से छोटा नंबर जो हम बनाते हैं। आपने प्रीवियस अपनी क्लास में भी सीखा और मैंने भी आपको सेकंड की क्लास में भी ये वीडियोस में बताया था डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होते हैं। पहले हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में बड़ा नंबर लेना होता है। तो अब हम आपने टू नंबर्स यहाँ बनाए, फोर्टी टू ट्वेंटी फोर, तो इसमें बिगर नंबर हमारा कौन सा है, forty two, smaller twenty four. Next nine six digit दिया है तो इससे बिगर नंबर बनेगा ninety six, second six nine sixty nine. अब इसे डिसेंडिंग ऑर्डर में हम चेंज करेंगे। डिसेंडिंग ऑर्डर में बिगर नंबर हमारा क्या है, nine six ninety six sixty nine. तो आपको मैंने ये भी सॉल्व किया है, सी डी आपको होमवर्क में ये करने हैं, कल मैं आपको इनके आंसर्स बताऊंगी। Second sum, fill the missing numbers. Missing numbers जो ये ब्लैंक्स दिए हैं, मिसिंग नंबर हैं, आपको फिल करने हैं।
ये भी आपने एक्सरसाइज वन पॉइंट टू में सीखे थे। थ्री सिक्स मिसिंग नंबर में आपको पता है कि मिसिंग नंबर कि आपने ये देखना है इन दोनों नंबर जो हमें दिए हैं गिवन नंबर, इनके बीच में कितना डिफरेंस है। थ्री सिक्स के बीच में कितना डिफरेंस है? थ्री डिजिट का। तो हमें ब्लैंक से पहले जो डिजिट दिया होता है उसमें हमें उतने ही डिजिट ऐड करने होते हैं। तो थ्री और सिक्स के बीच में कितना डिफरेंस है? थ्री डिजिट का। तो ब्लैंक से पहले हमारे पास क्या दिया हुआ है? सिक्स। सिक्स में थ्री ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? नाइन। नाइन में थ्री ऐड किए हुए हैं यहाँ पे दिखाया हुआ है करके ट्वेल्व। ट्वेल्व में थ्री ऐड हुए फिफ्टीन। तो अब इसी टाइप से फिफ्टीन, अब ब्लैंक से पहले फिफ्टीन है, फिफ्टीन में थ्री ऐड करेंगे तो फिफ्टीन में थ्री ऐड किया तो क्या आ गया? एटीन। एटीन में three, twenty one, twenty three में ऐड किया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में थ्री ऐड करेंगे ट्वेंटी सेवन। नेक्स्ट बी, अब आपको ये देखना है कि ये किस रूप में दिए हुए हैं नंबर्स। ये आपकी एक बैक काउंटिंग चल रही है। देखिए यहाँ पे, यहाँ दिया हुआ है थर्टीन, ट्वेल्व, इलेवन, तो अब थर्टीन, तो आपको ये देखना है थर्टीन से पहले क्या आता है नंबर फोर्टीन। यहाँ पीछे से भी आप देख सकते हो सेवन, तो यहाँ पे क्या आएगा six, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. तो ये बैक काउंटिंग चल रही है और वन वन का इसमें डिफरेंस है। फोर, ये नेक्स्ट सी डी आपको करने हैं ये खुद। Third sum is arrange the following in ascending order. Ascending order smaller to bigger, छोटे से बड़ा नंबर जब हम बनाते हैं उसे हम कहते हैं असेंडिंग ऑर्डर। ये भी आपने प्रीवियस क्लास में भी सीखे हैं और मैंने सेकंड में भी आपको ये एक्सरसाइज करवाई है। Part A eleven, eighteen, twenty one, thirty eight. हम इसके नंबर्स रीड करेंगे तो आपको ये देखना है कि स्मॉलर नंबर कौन सा है इसमें। स्मॉलर नंबर चेक करने के लिए आपको मेथड बताया है कि सबसे पहले हम कौन सा डिजिट देखते हैं टेंस प्लेस पे। तो टेंस प्लेस पे हमारे पास क्या दिया हुआ है? वन, वन, टू, थ्री। तो हमारे पास टेंस प्लेस में सबसे छोटा नंबर कौन सा है? स्मॉलर टू बिगर। सबसे पहले हमें स्मॉल नंबर लेना है तो टेंस प्लेस पे हमारे पास सब क्या है? इलेवन, एटीन। तो अब दोनों में सबसे छोटा नंबर कौन सा है? इलेवन। तो यहाँ पे क्या राइट करेंगे हम? इलेवन। पहले हम जो टेंस प्लेस पे वन दी है उन दोनों नंबर्स को राइट करेंगे एटीन। नेक्स्ट टेंस प्लेस पे क्या है? टू, तो टेंस प्लेस पे थ्री, तो छोटा नंबर क्या है? टू।
twenty one, next thirty one. तो smaller to bigger, eleven, eighteen, twenty one, thirty eight. तो कोई बी सी डी। कल मैं आपको इनके आंसर दूंगी। Four, compare the following and fill the boxes with greater than, smaller than और इक्वल टू। अब आपको इसमें क्या करना है, आपको ये टेंस वंस के उसमें दिए हैं, आप इसको इस, इसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हो, फाइव टेंस टू वंस, तो आप इसको राइट भी कर सकते हो, fifty two, five tens five ones, fifty five. अब आपको कंपेयर करना है कि कौन सा नंबर बिगर है, फिफ्टी टू, फिफ्टी फाइव। तो टेंस प्लेस पे दोनों साइड फाइव है, टेंस प्लेस पे, टेंस प्लेस पे दोनों साइड फाइव है, वंस प्लेस पे इधर टू है, इधर फाइव है, तो बिगर, ग्रेटर नंबर कौन सा हुआ, fifty five. Nine tens three ones, हाँ, ninety three, three tens nine ones, thirty nine. तो टेंस प्लेस चेक करते हैं हम पहले, टेंस प्लेस पे इसमें क्या है, नाइन, इधर है थ्री, तो ग्रेटर नंबर क्या हुआ, ninety three. D fifth sum, represent the following numbers on the given abacuses. यहाँ पे आपको नंबर दिए हैं, नंबर नेम दिया है फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री आपको यहाँ पे ones tens first of all write करेंगे तो फिफ्टी थ्री वंस प्लेस में थ्री, टेंस प्लेस में फाइव, तो फिफ्टी थ्री हमने यहाँ पे न्यूमेरल राइट किया वंस टेंस में। आपको अब इसके क्या करने हैं, बीड्स यहाँ पे बनाने हैं। वंस में कितने हैं, थ्री डिजिट, यहाँ पे हम थ्री बीड्स बनाएंगे। टेंस प्लेस में फाइव, यहाँ पे हम फाइव बीड्स बनाएंगे। बी सी। तो बच्चों ये जो मैंने भी आपको हर पार्ट के वन वन सॉल्व करके दिखाया है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको जो मैंने दिए हैं होमवर्क में ये आपको सॉल्व करने हैं। ये कल मैं आपको इनका सोल्यूशन दूंगी। कल मैंने आपको जो ये एड सम कराए थे बच्चों, होमवर्क में दिए थे, टू सम मैंने सॉल्व किए थे, find the sum. Next three to six मैंने आपको होमवर्क में दिए थे, ये उनके आंसर्स हैं। आप अपने जहाँ पे आपने प्रैक्टिस नोटबुक में ये काम किया है उससे मैच कर लेना। Thank you, have a nice day.